नमस्कार, वन इंडिया में आपका स्वागत है। मेरा नाम अविनाश है। तारीख 13 नवंबर साल 2014। इस दिन रोहित शर्मा क्रिकेट जगत में हमेशा के लिए अमर हो गए। जब भी क्रिकेट इतिहास में सर्वश्रेष्ठ व्यक्तिगत स्कोर का जिक्र होगा तो रोहित शर्मा का नाम स्वर्णिम अक्षरों में सबसे पहले लिखा जाएगा। हालांकि इतिहास तो रोहित शर्मा बहुत पहले ही लिख चुके हैं और जाने कितने रिकॉर्ड्स अपने नाम करेंगे। रोहित शर्मा ने इसी दिन Sri Lanka की लंका लगाई थी। 264 रनों की पारी उन्होंने खेली थी। 6 साल से ये रिकॉर्ड आज भी कायम है। वनडे क्रिकेट में किसी भी खिलाड़ी द्वारा खेली गई ये सबसे बेस्ट पारी है। रोहित शर्मा ने Sri Lanka के खिलाफ वनडे सीरीज के चौथे मुकाबले में 264 रनों की मैराथन इनिंग्स खेली थी। उन्होंने अपनी पारी के दौरान 173 गेंदों का सामना करते हुए 33 चौके और 9 छक्के लगाए थे। आपको बता दें कि रोहित शर्मा वनडे क्रिकेट में 3 बार दोहरा शतक लगाने वाले दुनिया के अकेले खिलाड़ी हैं। श्रीलंकाई गेंदबाजों की पिटाई किस हद तक हुई होगी, आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि 186 रन मुंबई के इस बल्लेबाज ने सिर्फ चौके और छक्कों से ही बना डाले थे। इस मैच में पारी की आखिरी गेंद पर रोहित नुवान कुलशेखरा का शिकार बने थे। इससे पहले भारतीय कप्तान विराट कोहली ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। ओपनिंग के लिए अजिंक्य रहाणे के साथ रोहित शर्मा आए। करीब 3 महीने का ब्रेक और फिंगर इंजरी के बाद वापसी कर रहे रोहित शर्मा ने 100 रनों की पारी 100 गेंदों में ही खेली। इसके बाद रन गति को बढ़ाते हुए उन्होंने चौके छक्के लगाने शुरू कर दिए। देखते ही देखते रोहित शर्मा ने 150 और फिर 200 रन बना डाले। उस वक्त रोहित वनडे क्रिकेट में 2 दोहरे शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज बने थे। हालांकि अब 2 नहीं बल्कि 3 दोहरे शतक लगाने वाले बल्लेबाज बन चुके हैं रोहित शर्मा। तो दूसरा शतक पूरा करने के लिए रोहित ने महज 51 गेंदों का सहारा लिया, यानी कि 100 से लेकर 200 रनों तक का आंकड़े को छूने के लिए रोहित ने महज 51 गेंदों का सामना किया था। इसके अलावा आखिरी के जो 64 रन बने थे वो रोहित शर्मा मात्र 22 गेंदों में ही बना डाले थे। बता दें कि रोहित शर्मा ने इस मुकाबले में आखिरी गेंद पर आउट होने से पहले 173 गेंदों का सामना करते हुए 33 चौके और 9 छक्कों की मदद से कुल 264 रन बनाए। रोहित की धमाकेदार पारी की बदौलत टीम इंडिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओवर्स में 5 विकेट गंवाकर 404 रन बनाए थे। भारतीय टीम के विशाल स्कोर के जवाब में श्रीलंकाई टीम 251 रनों पर ही ऑल आउट हो गई और मैच 153 रनों से हार गई थी। इस पारी का जिक्र करते हुए एक मजेदार किस्सा रोहित शर्मा ने सुनाया था। दरअसल आउट होने के बाद जब ड्रेसिंग रूम में रोहित शर्मा लौटे तो हर किसी ने बधाई दी। तो उस समय के कोच थे डंकन फ्लेचर। उन्होंने रोहित शर्मा से कहा कि वो 300 रन और बना सकते थे। इसके बाद रोहित शर्मा ने जवाब में कहा कि यार डंकन फ्लेचर, आपको 264 कम लग रहे हैं क्या? इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।